Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं नई वैकेंसीज की जो कि सैमसंग इंडिया से निकाली गई है। देखिए गाइस, इंडिया में अगर मैं मोबाइल सेक्टर की भी बात करूं तो सबसे बड़ा स्कोप है वो सैमसंग का है और एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट है। देखिए पहली बार मैं सैमसंग की अपडेट दे रहा हूं, ये एक प्राइवेट जॉब है लेकिन बहुत अच्छी खासी जॉब है। वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन होने वाला है। ऑटोमोबाइल सेक्टर में और मोबाइल सेक्टर में ध्यान देना, इस तरह की अपॉर्चुनिटी बहुत अवेलेबल है इंडिया में। अगर आप चाहते हैं ऑटोमोबाइल यानी कि जो गाड़ियां बनती है वो सारी company like Maruti Suzuki, Tata Motors, Mahindra and Mahindra, Toyota हो गया, इस तरह से वैकेंसीज निकलती है। एक मर्सिडीज़ की ऑफिस भी आई है, आपकी पता है पुणे में ऑफिस है, वहीं से भी वैकेंसीज आती है मर्सिडीज़ में। तो आपको लगता है मोबाइल कंपनीज में हो गया, मोबाइल जैसे सैमसंग, सैमसंग इंडिया जो ऑफिस है इनका, तो यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई है। और अगर आप चाहते हैं इस तरह की प्राइवेट जॉब्स की अपडेट पाना तो प्लीज़ हमें comment करके ज़रूर बताएं कि सर इस तरह की अपडेट भी चाहिए। और आईटीआई Diploma डिग्री यानी बी बीटेक सभी के लिए वैकेंसीज अवेलेबल है। वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन कैसे होगा सब कुछ मैं डिटेल में बात करेंगे। देखिए बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज है जो कि मैं अभी बताने जा रहा हूँ और मैंने आज तक सैमसंग के बारे में नहीं बताया है जहाँ तक मुझे याद है। सो प्लीज़ इस तरह की अपॉर्चुनिटीज लेकर आया हूं जो कि आपको दिल खुश कर देगा और टोटली परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज है। अप्लाई कैसे करना है, देखो यार प्राइवेट जॉब जब भी निकलती है कहीं से भी, सबसे बड़ा जो टॉपिक होता है ना वो अप्लाई करने की प्रोसेस होती है। अगर आपका तरीका पता है कि कैसे फॉर्म फिलअप करना है, कैसे रिज्यूमे भेजना है, कैसे मेल करनी है, तो सिलेक्शन होती है। हज़ारों कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है। आईटीआई Diploma डिग्री सभी कैंडिडेट का है। चलिए मैं डिटेल नोटिफिकेशन वाइज सब कुछ बताने वाला हूं, तो जितने भी स्टूडेंट सैमसंग इंडिया में जॉब करना चाहते हैं इस वीडियो को पूरा देख के जाना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। सो गाइस ये ऑफिशियल अपडेट है और ऑफिशियल अपडेट जो दी गई है सैमसंग इंजीनियरिंग इंडिया, इसका ऑफिशियल जो है लिंक्डइन की अकाउंट है, आप देख सकते हैं करीब नौ हज़ार से ज़्यादा इसके फॉलोअर हैं। नोएडा उत्तर प्रदेश, इसके हेडक्वार्टर भी है ना गाइस, वो नोएडा में स्थित है। सैमसंग का सबसे बड़ा, बहुत बड़ा, इंडिया का सबसे बड़ा हेडक्वार्टर अभी नोएडा में है, बनने वाली है जो कि हैदराबाद में बन रही है। इंडिया का सबसे बड़ा हैदराबाद होगा, लेकिन प्रेजेंट टाइम में जो है वो नोएडा में है। आपको अभी एक क्वेश्चन भी आ सकता है ग्रुप डी रेलवे वगैरह में, एस एस सी सी वगैरह में इस तरह की आती है क्वेश्चन कि कहाँ पर सबसे बड़ा सैमसंग का हेडक्वार्टर ओपन हो रहा है, तो हैदराबाद में। तो ये वैकेंसीज है और यहाँ पर रिसेंटली पोस्ट की गई है, हम इसी को डिस्कस करेंगे जो कि आप देख सकते हैं। ये vacancy Samsung engineering India, welcome engineers and designer with three to twelve year of experience following discipline. अब एक्सपीरियंस कितनी है किसके लिए, ज़रा सा ध्यान से देखना।
प्रोसेस की मैं बात करूं तो यहाँ पे प्रोसेस इंजीनियर के लिए वैकेंसी है, बहुत वैकेंसी है। रोटे rotating design engineer, static design engineer, piping design engineer जिसमें लेआउट स्टेशन मटेरियल्स के लिए, electrical design engineer, instrument design engineer, telecom engineers के लिए है। फिर आपको मिल जाएगी यहाँ पर structure design engineer, S P three D admin में, S double P I D admin में, एस पी आई एडमिन में। तो एडमिन की रिक्रूटमेंट जो होती है वो बहुत ही खास रिक्रूटमेंट होती है। नेक्स्ट आपकी वेन्यू, जो वॉक इन इंटरव्यू थ्रू आपका सिलेक्शन होगा, तो इंटरव्यूज़ का जो वेन्यू होगा आप देख सकते हैं। पहली बात ये Samsung engineering India level 15 tower A है, एडवांस मूवी, ये चीज़ मैं बाद में बताऊंगा। सबसे पहले देख लो डेट है 21 जनवरी 2023 को, आपके पास अभी बहुत दिन है, सैटरडे को 9 बजे से लेकर 3 बजे के बीच में। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनीज नेम क्या है, तो कंपनी नेम है Samsung engineering India. Interested candidate, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं आपको यहाँ पर विजिट करना होगा और जो ये फॉर्म है आपको यहाँ पे रिज्यूमे सेंड करनी होगी। याद रखना डिपार्टमेंट कंपनी नेम आपको सैमसंग है, S E I Samsung dot com, इस पर ये आपका ये ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी पे आपको जो है अपनी ईमेल आईडी सॉरी अपनी सीवीज़ को सेंड करनी है। अब ये टोटली नोटिफिकेशन है, चलिए अब हम इसे डाउनलोड करके देखते हैं, क्योंकि अभी तक पता चल गया कि सैमसंग में वैकेंसी निकाला है, इंटरव्यूज़ के माध्यम से सिलेक्शन होगा, नोएडा में पोस्टिंग होगी जो भी कैंडिडेट यहाँ पे जाएंगे। इंटरव्यूज़ कब होने वाली है, 21 जनवरी 2023 को। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशंस क्या है, क्योंकि जो वैकेंसी है इंजीनियर और डिजाइनर दोनों के लिए रिक्रूटमेंट है। अब दोनों के लिए रिक्रूटमेंट है तो यहाँ पर एक्चुअली यहाँ पर कंपनीज के डिटेल्स दी गई है। हायरिंग पोजीशंस यहाँ पर देख लो कि कौन-कौन सी पोजीशंस पे आपकी जो है वो सिलेक्शन हो सकती है। मैंने पहले भी बताया है जो नोटिफिकेशंस में, लेकिन इसमें जो आ, अच्छे तरीके से बताया गया है, जैसे प्रोसेस इंजीनियर डिजाइनर हो गया, मैकेनिकल, मैकेनिकल में काफ़ी सारे ब्रांचेज होते हैं, सॉरी मैकेनिकल ब्रांचेज होते हैं, रोटेटिंग स्टेटिंग इंजीनियर डिजाइनर, फिर आपकी पाइपिंग डिजाइनर, लेआउट इंजीनियर या फिर डिजाइनर में। तो ये चीज़ मैंने ऊपर बताया, सेम चीज़ वही है, instrumentation control engineer and designer. तो कंट्रोल के लिए अच्छी वैकेंसीज होगी। सिविल स्ट्रक्चर, तो civil structure, architecture engineer and designer, उसके बाद एडमिन की रिक्रूटमेंट है। अब यहाँ पर इतनी सारी पोस्टों पे आपको अप्लाई कैसे करना है, इसमें कंफ्यूजन हो सकती है। देखो एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशंस बता दूं, जो इंजीनियर की वैकेंसी है उसमें बी बीटेक जो डिग्री है वो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो भी कैंडिडेट इंजीनियर जहीं पर लिखा दिख रहा है वो आपका बी बीटेक वालों के लिए है। उसके बाद डिजाइनर की पोस्ट है, जैसे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर एंड डिजाइनर है। उसके बाद यहाँ पर स्टैटिक इंजीनियर एंड डिजाइनर मिल जाएगी। तो जहाँ यहाँ पर भी डिजाइनर का कंट्रोल इंजीनियर एंड डिजाइनर, तो डिजाइनर जो है वो आईटीआई वो Diploma स्टूडेंट के लिए एलिजिबल है। तो जितने भी पोस्ट हैं डिजाइनर में आईटीआई Diploma वही सारी पोस्टों पे अप्लाई करोगे, अदरवाइज यहाँ पर इंजीनियर पोस्ट पर बी बीटेक वाले अप्लाई करेंगे। देखिए यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस 3 से 12, यानी कि 3 साल की वर्क एक्सपीरियंस डिवाइड की गई यानी मांगी गई है। अब ये नहीं कि आपके पास 3 है तभी अप्लाई करो भैया, आपके पास 1 है, दो है, जो भी एक्सपीरियंस है आप जाएं। कहीं ऐसा नहीं होता है कि तीन साल के एक्सपीरियंस के बेटर में बाद में जो अवेलेबल नहीं होते तो उसको एक साल वाला फ्रेशर वाला का भी लिया जाता है। तो एज अ प्राइवेट से ही कभी कंपनी में वैकेंसीज निकलती है तो मांगी जाती है एक्सपीरियंस, प्रेफरेंस भी मिलती है। लेकिन आप फ्रेशर हैं तो भी आप जा सकते हैं अगर आप टैलेंट हैं तो। ओके गाइस, अब बताता हूँ कि इसे अप्लाई कैसे करना है, क्योंकि सबसे बड़ा टॉपिक यही है, रिज्यूमे भेजनी कैसी है। ये ऑफिशियल है, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, इसका टेलीग्राम चैनल में लिंक मिलेगा। मैं सबसे बोल रहा हूँ गाइस, ये नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम चैनल SUCCESS DILIP पे मिलेगी, जाकर वहाँ से ज्वाइन कर लें SUCCESS DILIP का टेलीग्राम चैनल, तभी मिलने वाली है। इंटरव्यू टाइम नौ बजे से लेकर तीन बजे के बीच में होगी। ये पूरा एड्रेस है जो कि आपका उत्तर प्रदेश में पड़ता है। आपको जाना है इक्कीस जनवरी को, इक्कीस जनवरी को था ना यार, हाँ इक्कीस जनवरी को है। और यहाँ पर साथ में मेंशन की गई है, जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है इंटरव्यू में जाने के लिए पहले रिज्यूमे सेंड कर दो। देखते हो recruitment S E I Samsung dot com, इस आ, का ईमेल आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगी। अब इसमें भेजना कैसे है, कवर लेटर क्या लगाना है, चलिए अब इसे देखते हैं। सो गाइस, ये टेलीग्राम चैनल है SUCCESS DILIP का, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, प्लीज़ इसे ज्वाइन कर लेना, तभी आपको यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कवर लेटर का, जो मैंने सुबह ही अपडेट किया है। आप देख सकते हैं एक्चुअली यहाँ पे पिन अप करता हुआ मिल जाएगा आपको, यहाँ पर आ जाना है। सिंपली सब कुछ लिखा है, जैसे ये कवर लेटर है। कवर लेटर क्या होता है गाइस, जब आप मेल कर रहे होते हैं ना तो वहाँ पे कवर लेटर लगाना पड़ता है। तो ये कवर लेटर आप देख सकते हैं फॉर Diploma और बीटेक वालों के लिए मैंने बताया है, आईटीआई वालों का भी बताया गया है। तो यहाँ पर जो भी आपकी ब्रांचेज होगी कुछ इसको इसे कॉपी कर लीजिएगा। ज्वाइन करने के बाद अपने ब्रांच, अपना सिर्फ यहाँ पर सिर्फ अपना ब्रांच से मेंशन करना है। अगर आप बी बीटेक बी किए हुए हैं तो बीटेक करोगे, नहीं तो Diploma, बाकी बात ये सब सब एडिट कर दोगे। यहाँ पे नीचे अपना मोबाइल नंबर लिखना होगा, उसके बाद अपना रिज्यूमे भेजना है। अदरवाइज आप आईटीआई कैंडिडेट हैं तो ये आईटीआई वाले ये वाला कवर लेटर डाउनलोड करना, एडिट करना, और यहाँ पर जो भी आपका ट्रेड है वो ट्रेड यहाँ पे मेंशन करना, सिर्फ एक ट्रेड मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए लिखा है। डियर सर मैम, ये सब चीज़ें आपको लिखनी होगी। इसको चाहे आप बढ़िया से भी कर सकते हैं, ये मैंने एग्जाम्पल के लिए बताया, आप चाहे इसे भी अच्छे तरीके से खुद कर सकते हैं। आईटीआई विथ ट्रेड, यहाँ पर अपना ट्रेड जरूर लिख लेना, उसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर। ओके गाइस, तो ये सारी कवर लेटर है, आपको ये सब चीज़ें मेंशन करनी होगी जब आप मेल करोगे उसमें, तभी आपका जो है एक प्रॉपर रिप्लाई जाएगा, एक प्रॉपर रिज्यूमे जाएगा। मैं रिज्यूम की भी तैयारी कर रहा हूँ, रिज्यूमे की फॉर्मेट भी आपको दूंगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उसको भी यहाँ पर मैं बता दूंगा यहाँ पर। ओके गाइस, तो जाओ टेलीग्राम में सब कुछ दिया गया है, ज्वाइन करके यहाँ पर अप्लाई करें। चलिए, कुछ भी डाउट है तो comment ज़रूर करना। ईमेल आईडी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, सैमसंग वाली का जाकर अप्लाई करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तब तक के लिए जय हिंद।